नमस्क्राइब दोस्तों आप सभी का अमारे चैनल पर स्वागत है दोस्तों मद्र प्रदेश के ग्रीव मंत्री निर्फतम गयंग पर निशाना सदा एक प्रेस कॉन्फरेंस के दोरान मंत्री निर्फतम मिस्रा ने सवाना आजमी जाबे दक्तर और नस्रीदुइन साथ तीनो को ही टुकुड़े टुकुड़े गैंग का स्लीपर सेल कह दिया आए देखते हैं यह पूरा वीडियो अब आजमी ने जो गुजरात की गट्टाओं को देखा स्टीकर की पढ़ियें की है और कहा है कि अधार सही से काम नहीं करें यह क्या है सवाना आजमी है जावेद अक्तर जी है नसुरुद्दीन साह है यह सब टुकुड़े टुकुडे गैंग की स्लीपर सेल है अच्छा आप बता जो कनया की हत्या हुई थी कनया लाल की गुजरा राजिस्तान में उस पर बोली थी यह कुछ नहीं बोली थी अभी हमारी बेटी को जारखंड में जिन्दा जला दिया बोली यह कुछ नहीं बोली भाजपा सासित राजि में अगर कोई घटना हो जाए फिर आप देखिए नसुरुद्दीन साहाजी को इनको फिर देश में रहने से डर लगेगा फिर एक हावाड बापसी गैंग है वो सक्री हो जाएगी और फिर गला फार फार कर चिल लाएगी यह अपनी घटिया मान सकता का परचे देते हैं इन्हें सब और धर्मन पर केसे क कहा जा सकता है यह बिचार है अब इन सब लोगों की कलई खुल चुकी है देश के अंदर वालीवुड में काम करने वाली सवाना आजमी ने हाल ही में विलकिस बानो गैंग रेप के दोसियों की रिहाई को लेकर नाराजगी जाहिर की थी इस पर जब मंत्री निरोतम मिस्रा से सवाल किया गया तो उन्हों ने कहा सवाना आजमी लेखक जावेद अक्तर और नस्रीदीन सा टुकडे टुकडे गैंग के स्लिपर सेल हैं गुरु वर्दो सितंबर 2022 की प्रेस कॉन्फरेंस में MPK ग्री मंत्री निरोतम मिस्रा ने कहा सवाना आजमी को बिलकिस बानों का क इस तो दिखाई देता है लेकिन राजस्तान में कनहिया लाल की हत्या नहीं दिखाई देती इस पर सवाना आजमी कुछ नहीं बोली जारकन में हमारी बेटी की जिंदा जला कर हत्या की गई इस पर इनकी गैंग कुछ नहीं बोली इस दोरान उन्होंने कहा कि टुकडे टु लगने लगेगा यह सभी लोग तब गला फार फार कर चिलाने लगेंगे आवार वापसी गैंग भी सक्रिय हो जाएगी वर्ज दो हजार दो में गोधरा में ट्रेंड के भीतर हिंदूों को जला कर मारा गया था इसके बाद गुजरात दंगे हुए विल्किस बानो के इसी का एक चल्चित मामला है आरोप के अनुसार गुजरात के दाहोद जिले के राधिक फुर गाओं में रहने वाली बिल्किस बानो के घर अनुमानता 20 लोगों ने हमला कर दिया था आरोप है उन हमलावरों ने बिल्किस उनकी मां और तीन अन्य महिलाओं के साथ बलातकार किया इसके अलावा यह भी आरोप है कि हमलावरों ने बिल्किस के खांदान के कुल 8 सदस्यों की हत्या की जबकि 6 लोग लापता हो गहते हैं गौर करने वाली बात है कि हमला करने वालों ने तीन साल की एक मासूं को जिन्दा छोड़ दिया था हमले के बाद बिल्किस बेहोस हो गई थी होस में आने के बाद उन्होंने एक आदिवासी महिला से मदद ली थी इसके बाद हुआ एक होम गाड से मिली थी जो उन्हें लिम खेडा पुलिस स्टेशन लेकर गया था इस मामले में सिबी याई ने बताया तथ्यों को दवाया गया और सिकायत का एक विक्रित तथा छोटा संस्क्राइब लिखा गया ज़स्तों इस पूरी गटना के बारे में आप क्या सुचते हैं और इस पूरी ख़वर के बारे में आप क्या सुचते हैं अपनी राहे हमें कमेंट में ज़रूर बताएं और इस वीडियो को लाइक करें सेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद